ASSALAMU ALAIKUM friends, मैं Khan Nazmeen Sharif, welcome to my channel FH2 classes। हम लोग यहाँ पर MAHA TAIT के क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन कर रहे हैं। उसमें सेट टू के जो मैथ्स के क्वेश्चन रह गए थे हम लोग वो देख रहे हैं। आज एज से रिलेटेड क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर आई हूँ। यह है क्वेश्चन नंबर 74। अब देखिए यहाँ पर सवाल है, मोहन और सोहन की मौजूदा उम्रों का तनासुब पाँच निस्बत चार है। बारह साल बाद ये तनासुब छः निस्बत पाँच हो जाता है। छः साल बाद मोहन की उम्र क्या होगी? The present ratio of Mohan's and Sohan's age is four is to five. Twelve years hence this ratio become five is to six. What will be the age of Mohan in after in years after six years? तो यहाँ पे देखिए, अब ये जो मौजूदा उम्र है जो दी गई है, ये तनासुब में दी गई है, तो हम इसको कैसे मानेंगे कि जो मोहन की मौजूदा उम्र है वो कितनी है, पाँच एक्स है। ओके, और सोहन की जो मौजूदा उम्र है, सोहन की जो मौजूदा उम्र है, इनका तनासुब दिया गया है। सोहन की जो मौजूदा उम्र है हम उसको मान के चलेंगे चार एक्स। अब बारह साल बाद बोल रहे हैं, यानी इसमें जमा बारह करना होगी। अगर पहले बोलते तो तफरीक बारह करते, इतनी कंसेप्ट तो आपको पता ही है कि अगर बारह साल बाद हमको जाना है तो जमा बारह करेंगे। अब बारह साल बाद क्या बोल रहे हैं कि उनकी ये छः निस्बत पाँच हो जाती है। अब यहाँ क्या करेंगे हम, ये तिरछा ज़र्ब करके देखेंगे यहाँ पर हम लोग। अब ये तिरछा ज़र्ब हम लोग यहाँ पर करेंगे तो अब ये हो जाएगा पाँच ज़र्ब पाँच एक्स जमा बारह और ये हो जाएगा बराबर छः ज़र्ब चार एक्स जमा बारह। अब इनका तिरछा ज़र्ब करेंगे तो ये मिलता है हमको पच्चीस एक्स जमा बारह पंचे साठ बराबर ये हो जाता है छः चौक चौबीस एक्स जमा बारह छके कितने होते हैं, बारह छके आ जाएगा यहाँ पर बहत्तर। तो क्या मिल गया हमको, पच्चीस एक्स जमा साठ बराबर चौबीस एक्स जमा बहत्तर। अब हम क्या करेंगे, जो एक्स वाली वैल्यूज़ है उनको एक साथ लेंगे और विदाउट एक्स वाली जो वैल्यूज़ है हम उनको अलग-अलग लेंगे। ओके, एक्स और विदाउट एक्स वाली वैल्यूज़ को हम लोग अलग-अलग कर देंगे, यानी पच्चीस एक्स और चौबीस एक्स को हम एक जगह कर देंगे और बहत्तर और साठ को एक जगह करेंगे। अब जब पच्चीस और एक्स की चौबीस एक्स की जगह चेंज हो जाएंगी, यानी बराबर के राइट से वो लेफ्ट में आ जाएगा तो वो माइनस हो जाएगा। उसी तरह से जो सिक्सटी है जो कि यहाँ पर दिया गया है, अगर वो लेफ्ट से राइट में जाएगा तो वो भी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो देखिए किस तरह से आ जाएगा इसका, पच्चीस एक्स जमा साठ और चौबीस एक्स जमा बहत्तर। ये है हमारा पच्चीस एक्स जमा साठ बराबर क्या है, चौबीस एक्स जमा बहत्तर। अब हम क्या करेंगे, एक्स वाली वैल्यूज़ एक साथ लेंगे, पच्चीस एक्स माइनस चौबीस एक्स, क्योंकि जगह चेंज हो गई इसके लिए साइन भी चेंज हो गया। बहत्तर माइनस हो जाएगा साठ, तो ये आ जाएगा एक्स, पच्चीस में से एक एक्स गया कितना आया, एक एक्स। अब ये आ जाएगा बहत्तर में से साठ को निकालेंगे तो कितना बचेगा बारह, यानी ये आ गया बारह हमारा एक्स की कीमत आ गई। एक्स बराबर कितना आया बारह। अब यहाँ पे सवाल में क्या पूछा है कि what will be the age of Mohan in years after six year, यानी मोहन की छः साल बाद की उम्र क्या होगी। तो सबसे पहले हमको उसकी प्रेजेंट एज निकालनी होगी। अब एक्स बराबर हमको मिल गया यहाँ पर बारह। मोहन की प्रेजेंट एज क्या है, मोहन की the present ratio of Mohan's and Sohan's age is four is to five, यानी जो मोहन की एज है वो फोर है यहाँ पर। ओके, मोहन की एज क्या है यहाँ पर फोर एक्स है। तो हम लोग क्या करेंगे, फोर एक्स को हम लोग यहाँ पर करेंगे एक्स की कीमत रखेंगे वहाँ पर, तो यहाँ आ जाएगा बारह ज़रब चार, तो कितना हो जाता है ये बारह चौक अड़तालीस, यानी ये प्रेजेंट एज आ गई मोहन की। क्या आ गई ये मोहन की प्रेजेंट एज आ गई बारह चौक अड़तालीस। अब मोहन की हमको क्या करना है, हमको मोहन की छः साल बाद की उम्र निकालनी है, यानी अब हम इसमें करेंगे अड़तालीस जमा छः, तो अड़तालीस जमा छः करने के बाद ये हमको मिलता है अड़तालीस जमा छः जब हम करते हैं तो ये हमको मिलता है फोर कैरी वन फाइव, तो ये मिल जाता है हमको फिफ्टी फोर। तो इसका करेक्ट जवाब क्या होगा यहाँ पर फिफ्टी फोर, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो उम्मीद करती हूँ ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आपको इसको सॉल्व करना है। सबसे पहले हम लोग मानकर चलेंगे, हम लोग हम लोग मानेंगे सबसे पहले कि असल कीमत जो है, असल जो है कितना है वो सौ रुपये है। ओके, हम क्या मान के चलेंगे कि असल कितना है, सौ है। ओके, अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि सिंपल इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला है वो क्या है, S I is equal to है पी आर एन अपॉन है हंड्रेड। ओके, अब यहाँ पर पी आर एन अपॉन कितना है, हंड्रेड है। अब सिंपल इंटरेस्ट यहाँ पर हमको क्या करना है, देखना है कि किस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो पहले हम लोग ये निकालेंगे कि सौ रुपये के ऊपर हमको सिंपल इंटरेस्ट कितना हासिल हुआ, उसके बाद हम लोग आगे का देखेंगे कि कैसे सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पर हम फ़र्ज़ करेंगे कि असल जो हमको मालूम करना है वो सौ है। अब सौ रुपये के हिसाब से हम लोग सिंपल इंटरेस्ट को मालूम करने की कोशिश करेंगे जो मालूमात हमको दी गई है। अब यहाँ पर पी का मतलब होता है प्रिंसिपल, प्रिंसिपल यानी कि असल ज़र, यानी जो मुद्दल हमने लिए थे, जैसे हमने बैंक से कर्जा लिए थे दस हज़ार रुपये, तो वो हो गया मेरा मुद्दल, मेरा पी हो गया, असल ज़र हो गया। उसके ऊपर कितने उन्होंने इंटरेस्ट लगाए, दस परसेंट अगर उन्होंने इंटरेस्ट लगाए तो आर क्या हो जाएगा यहाँ पर दस फीसदी। मैंने दो साल के लिए अगर ली हूँ कर्जा तो दो क्या हो जाएगा यहाँ पर मुद्दत हो जाएंगी, एन हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर हमने असल ज़र या पी क्या मान के चले सौ, तो यहाँ आ गया हमारा सौ।
अब रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी आर कितना दिया गया है, तीन फीसदी, तो यहाँ आ जाएगा तीन। मुद्दत कितनी थी, देखिए छः माह, मुद्दत सालों में होती है, एन जो होता है वो ईयर में होता है, लेकिन यहाँ पर मुद्दत छः माह दी गई है, यानी हमको बटे में क्या लेना होगा, बारह, क्योंकि अगर हमको साल में कन्वर्ट करना है महीने को तो हमको उसको बारह से तकसीम करना होगा। ओके, साल को अगर महीनों में करना है तो हमको क्या करना पड़ता है, सालों को डिवाइड करना होता है, लेकिन महीने को साल में अगर सॉरी ज़र्ब देना होता है, लेकिन यहाँ पर महीने दिए हैं छः महीने, तो वो कितने साल के बराबर होंगे, तो उसको हमको देखने के लिए बारह से क्या करना पड़ेगा, तकसीम देना पड़ेगा, क्योंकि एक साल जो होता है वो बारह महीनों का होता है। और नीचे तो हंड्रेड ऑलरेडी मौजूद है, तो यहाँ पर हम लोग हंड्रेड लिख लेंगे। तो अब ये कुछ इस तरह से हासिल हो गया हमको, सौ ज़रब तीन ज़रब छः बटे में है सौ ज़रब बारह। ओके, कुछ इस तरह से ये हासिल हुआ हमको, सौ ज़रब तीन ज़रब छः और सौ ज़रब बारह। यहाँ पर सौ जो है ऊपर का जो हंड्रेड है इसको हमने असल ज़र मान के चले, यानी मुद्दल मानकर चले। तीन क्या थी, तीन फीसदी यहाँ पर शरह थी। ओके, रेट ऑफ इंटरेस्ट था। छः क्या था, छः महीने यहाँ पर मुद्दत दी गई थी, लेकिन मुद्दत साल में होती है, इसलिए हमने उसको क्या किए, बारह से डिवाइड किए। और सौ हमारे ज़ाब्ते के अंदर मौजूद है। ज़ाब्ता क्या है, P R N upon hundred वाला ज़ाब्ता है। ओके, अब यहाँ पर हम इसको हल करेंगे, तो जब हम इसको हल करते हैं तो ये छः एक छः, छः दूनी बारह आ जाता है, यानी अभी हमारा ये सौ से ये सौ भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, यानी अब हमारे पास क्या बचा, तीन बटे दो। अब इसको जब मैं कैंसिल करूँगी तो दो एका दो, एक बच गया, उस अशारिया लगा के उसको ज़ीरो लगा दिए तो दो पंचे दस, यानी यहाँ पर देखिए सौ रुपये के ऊपर हमको एक अशारिया पाँच सूद देना पड़ा। ये क्या मालूम हुआ हमको, सिंपल इंटरेस्ट मालूम हुआ। ये जो ज़ाब्ता था ये सिंपल इंटरेस्ट का ज़ाब्ता था, तो इसको हल करने के बाद हमको एक अशारिया पाँच हासिल हुआ, यानी एक अशारिया पाँच क्या है अब हमारा, ये सिंपल इंटरेस्ट है, कितने के ऊपर, सौ के ऊपर। अब सौ के ऊपर इतना है तो जो बहत्तर रुपये भी तो सिंपल इंटरेस्ट ही बताया गया है ना कि बहत्तर रुपये महसूल होता है, तो असल रकम, अब यहाँ पे असल रकम हमको क्या लेनी होगी, फिर एक्स लेनी होगी, बराबर। यानी सौ रुपये के ऊपर अगर एक अशारिया पाँच हमको सूद देना पड़ा तो बहत्तर रुपये सूद हमको कितने रुपये पे देना होगा, ये अब हमको यहाँ से ये चीज़ मालूम करनी है। ओके, यहाँ पर क्या है कि सौ रुपये के ऊपर अगर हमको एक अशारिया पाँच रुपये सूद देना पड़ा तो बहत्तर रुपये जो सूद है वो हमको कितने रुपये के ऊपर देना होगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इनका हम करेंगे तिरछा ज़र्ब करेंगे, यानी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये हो जाएगा सौ ज़र्ब बहत्तर, तिरछा ज़र्ब इस तरह से किया जाता है। ओके, सौ ज़र्ब क्या हो जाएगा बहत्तर, बराबर क्या आ जाएगा एक अशारिया पाँच ज़र्ब एक्स। अब ये एक अशारिया पाँच को हम यहाँ पर लेकर आते हैं, यानी ये हो जाएगा सौ ज़र्ब बहत्तर बटे एक अशारिया पाँच बराबर ये हो जाएगा हमारा एक्स। अभी यहाँ पर हम अगर बहत्तर और सौ का ज़र्ब देते हैं तो कितना हो जाएगा ये बहत्तर सौ बटे एक अशारिया पाँच। इनका हम क्या करेंगे यहाँ पर ज़र्ब देंगे। अब देखिए यहाँ पर बहत्तर ज़रब सौ बटे एक अशारिया पाँच बराबर एक्स। अब एक्स हमको यहाँ पर असल ज़र मालूम करना है, तो इनका ज़रब देंगे तो ये हो जा रहा बहत्तर सौ। अब बहत्तर सौ तो ये हो रहा है सात, सात हज़ार दो सौ। अब ये जो नीचे अशारिया है हमको इसको भी हटाना है, तो नीचे का अशारिया के बाद कितने डिजिट है, एक डिजिट है पाँच, तो उसका अशारिया हटाने के लिए हम ऊपर एक ज़ीरो ऐड कर देते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा पंद्रह हो जाएगा। ओके, अब इसको अगर मैं डिवाइड करती हूँ तो ये किस तरह से आएगा हम लोगों का यहाँ पर। तो अब हम क्या करेंगे, पंद्रह से इसको डिवाइड करके देखेंगे कि पंद्रह से डिवाइड करने के बाद कितना आंसर आता है। तो देखिए ये हो जाएगा तीन से अगर हम करेंगे तो तीन पाँच पंद्रह, तीन दूनी छः बच गया एक, तीन चौक बारह, देन तीन हमारे पास यहाँ पर ज़ीरो मौजूद है। फिर पाँच से अगर करते हैं तो ये सपोज़ यहाँ पे मैं लिख देती हूँ टू फोर, ये triple zero divided by five आ गया। पाँच से अगर करते हैं तो पाँच एक पाँच, पाँच चौक बीस, कितने बच गए, चार बज गए। चार के आगे एक ज़ीरो मौजूद है, यानी ये चालीस से पाँच आठ है चालीस, और दो ज़ीरो ऑलरेडी मौजूद है तो ये दो ज़ीरो हम लोग यहाँ पर लगा देंगे, यानी चार हज़ार आठ सौ इसका जवाब आता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। तो उम्मीद करती हूँ ये भी सवाल आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमको यहाँ पर सॉल्व करना है। स्टेप वाइज स्टेप आप लिखते जाइए तो आपको स्टेप वाइज स्टेप समझ में आ जाएगा कि इस तरह के सवालात को किस तरह से हल करना है। तो आज एक उम्र वाला और एक इंटरेस्ट वाला, सिंपल इंटरेस्ट वाला हमने यहाँ पर सवाल देखे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो दूसरों तक भी शेयर कीजिए, कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलें कि आपको किस तरह मेरी वीडियो लगी। अगर कोई सजेशन है तो आप वो भी बता सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तब तक के लिए दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।